कहता है एक electron of mass m with de Broglie wavelength lambda fall on the target of the X-ray tube. वैसे मेडिकल वाले नहीं पढ़ते हैं कूलिज ट्यूब वगैरह, बट, uh, ऐसा ही कुछ होता है, समझ लो कि अगर एक फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स आ रहा है और एक मेटल के सरफेस पे कोलाइड कर गया, हाई एटॉमिक नंबर ये मेटल है, इस पे कोलाइड कर गया, तो इस कोलिजन में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी थी, वो kinetic energy electromagnetic wave X ray में कन्वर्ट हो गई। और एक्स रे एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, मतलब इसके अंदर फोटॉन्स है, ये फोटॉन से बना है, ठीक है, ऐसा मान सकते हैं। तो यहाँ जो काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन की थी वो काइनेटिक एनर्जी फोटॉन की एनर्जी में कन्वर्ट हो गई यार, बात समझ में आया ये। तो अब यहाँ जो फोटॉन आया, कहता है cut off wavelength of emitted X-ray. तो जो फोटॉन्स आए, यहाँ से जो फोटॉन्स आ रहे हैं, ठीक है, तो उन फोटॉन्स की हमें कट ऑफ वेवलेंथ, मतलब उनकी काइनेटिक एनर्जी टोटल अगर जीरो करनी है तो हमें कितनी वेवलेंथ की जरूरत पड़ेगी यार। तो अगर मैं यहाँ से देखूं तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ, अ, जो एक्स रे है, जो फोटॉन्स है, दैट इज एच न्यू है, और H nu is equal to C upon lambda है, तो थ्रेशोल्ड के लिए lambda नॉट लगा देते हैं। आ रहा समझ में? फोटॉन्स के लिए लगा रहा हूँ खास करके, इसको मैं इलेक्ट्रॉन के लिए कभी नहीं लगा सकता, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए लगेगा भाई। तो ये lambda नॉट जो है कट ऑफ पूछा जा रहा, तो H C upon kinetic energy of photon. और ये जो काइनेटिक एनर्जी है वो कहाँ से मिली? इलेक्ट्रॉन की तो काइनेटिक एनर्जी थी, इलेक्ट्रॉन खा थोड़ी जाएगा इधर, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी जो है वो यहाँ से हम इक्वेट कर दें, तो इलेक्ट्रॉन की जो काइनेटिक एनर्जी है यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि हाफ एम वी वेलोसिटी से मूव कर रहा था इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी, तो वो यहाँ से मुझे मिलेगा electron of mass m de Broglie wavelength. Electron के पास lambda नाम का de Broglie wavelength है, तो यहाँ से ये P square upon two M that is kinetic energy of electron. तो वन अपान टू एम और मोमेंटम, यहाँ से अगर तुम देखोगे मोमेंटम, तो जो इलेक्ट्रॉन आ रहा था उसके मोशन की वजह से उसके पास de Broglie wavelength था, और de Broglie wavelength lambda is equal to H upon P होता है, तो पी की वैल्यू यहाँ से रखोगे तो एच अपान lambda का square that is the kinetic energy. तो ये जो काइनेटिक एनर्जी है वो वेवलेंथ de Broglie के टर्म में है, और इधर जो फोटॉन जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है उसकी भी काइनेटिक एनर्जी यही है, तो इसको मैं लिख दूं एच सी अपान, और ये काइनेटिक एनर्जी उठा के लेके आऊं एच स्क्वायर एच स्क्वायर, और ये ऊपर चले जाएगा two times m lambda square. तो एक एच ने एक एच को खा गया, तो two M C lambda square upon H that is the cut off voltage. तो two M C lambda square, मतलब फर्स्ट ऑप्शन हम लोग का सही है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। कहता है which of the following figure.